सब्सक्राइब किजिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बढ़ंग को दबाईए और उसे दिवाने के बाद बैल आइकन के बढ़ंग को दबाईए ताकि आने वाले नए वीडियोज के अपडेटस आपको regularly मिलती रहे अगर आप इनकी पूजा करते हैं तो आपका ब्रहस्पती खुद बखुद मजबूत हो जाता है अब ब्रहस्पती की किपाप आने के लिए और ब्रहस्पती के अंतरगत जितनी भी चीजे है यानि बुधि, भाग, संतान, सुक, बैवाईखिक जीबन हर एक चीज की प्राप्ती यहां तक की मोक्ष की भी प्राप्ती के लिए माँ इसकंदवाता के पूजा की जाती है आज हम पताएंगे धन के लिए क्या करें इस दिन चुकिए बहुत ही पावन दिन है तो धन के लिए दो हल्दी की गाट मातारानी के चर्णों में जरूर अरपीत करें और अगले दिन इस हल्दी की गाट को उठा कर अपने धन वाले अस्थान पर रख लें और अगले साल पूरे साल भर्स महीं पर पढ़े रहने दें अगले साल इस हल्दी की गाट को बहते वे जल में प्रवाहित कर दें या फिर पीपल के बिश के नीचे रखाएं और नई हल् पानी में हल्दी डालकर आप नहाते हैं उस पानी से तो आपका देव गुरु ब्रिश्पति मजबूत हो जाता है और जीवन में जो भी परिशानी है वो दूर होती है खासकर अगर आपका विवार नहीं हो पा रहा है तो ऐसे में साथ चुटकी हल्दी पानी में डालकर आने के बाद भगवान स्री हरी विष्णों के चर्णों में हल्दी लगाई है और उसी उंगली से अपने माते पर भी टीका लगाई है हल्दी का आपका भागी भी मजबूत होगा और आपका ब्रस्पति भी मजबूत होगा